और जितना विकास यहाँ का स्थानीय सांसद राजा राजीव प्रताप रूडी ने किया है, वो दस सालों में अभी तक किसी ने नहीं किया। लालू जी ने यहाँ का चीनी मिल बंद किया, लालू जी के चलते यहाँ का मोटर मिल बंद हुआ, लालू जी के चलते सारा इंजीनियरिंग बंद हुआ।
हमारे लिए वो बेटी है जिस बेटी को उन्होंने जलील किया, सड़कों पर निकाल के उसके साथ बदसलूकी की गई है।
जो लालू परिवार में पैदा लिया उसी का टाइटल यादव है, दूसरा कोई नहीं।
पहले पूर्वज लोग कहता था लोग कि खेत खाए गदहा मार खाए जोलहा, वही दशा रहा इंडिया गठबंधन का।
अच्छा, आज हम चुनावी चर्चा करने आ पहुंचे हैं सारण की धरती। क्या सारण की धरती में इस बार कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी? बहुत दिलचस्प होने वाला है ये चुनाव। वजह, लालू प्रसाद यादव ने अपनी बेटी रोहिणी को उतारा है चुनावी मैदान में। क्या उनके साथ जाएगा सिंपैथी वोट, या फिर जो दो बार से यहां पर से चुन के आए हैं राजीव प्रताप रूडी, वो हैट्रिक मारने में कामयाब होंगे? क्या है मुद्दे अहम, हम चर्चा करते हैं स्थानीय लोगों से। सबसे अहम मुद्दा क्या है सारण की धरती पे इस बार?
सारण के मुद्दा जमी यहाँ पे धरती पे विकास सबसे बड़ा मुद्दा है और जितना विकास यहाँ का स्थानीय सांसद राजा राजीव प्रताप रूडी ने किया है, वो दस सालों में अभी तक किसी ने नहीं किया है। आज पूरे सारण पर छब्बीस हजार करोड़ रुपया का इन्वेस्टमेंट का काम चल रहा है। गैस पाइपलाइन हो, नमामि गंगे की योजनाएं हो, फोर लेन हो, सिक्स लेन हो, जितना काम यहाँ हो रहा है आज तक कभी नहीं हुआ था। यहाँ कोई लड़ाई ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ राजीव प्रताप रूडी हैं और उनका जीत हंड्रेड परसेंट तय है।
नहीं, लालू परिवार खासतौर से ये कहता है कि भाई सारण की धरती को तो हमने रेल कारखाना दे दिया, मतलब चक्का कारखाना यहाँ पर दे दिया, काफी रोजगार उससे सृजन हुआ।
यहाँ के कारखाने भी तो लालू जी ने बंद किए थे। लालू जी ने यहाँ का चीनी मिल बंद किया, लालू जी के चलते यहाँ का मोटर मिल बंद हुआ, लालू जी के चलते सारा इंजीनियरिंग बंद हुआ। यहाँ जो बदहाली था वो सब LALU YADAV का then था। सारण के लिए LALU YADAV ने कुछ नहीं किया, सारण को लूटने का काम किया है। और सारण से राजीव प्रताप रूडी ने rabri devi को हराने का काम किया है। राजीव प्रताप रूडी से कोई लड़ाई नहीं है और इस बार राजीव प्रताप रूडी निश्चित तीन लाख से ऊपर वोटों से चुनाव जीतेंगे।
ये तो जो दावे कर रहे हैं वो मुझे लग रहा है तीन लाख, आपको लगता है कि या फिर आपको लग रहा है कि इस बार रोहिणी कड़ी चुनौती देगी?
काहे की रोहिणी और काहे का LALU YADAV. आज LALU YADAV कहते हैं कि छपरा में हमारी बेटी चुनाव लड़ रही है। छपरा ना उनका था ना उनका कभी रहा है। छपरा दरोगा राय का रहा है और छपरा में दरोगा राय की पुत्री जिसको उन्होंने बहू बनाया और जिस तरह सड़कों पर घसीट घसीट के
तेज प्रताप की जो पत्नी थी ऐश्वर्या, आप उनका जिक्र कर रहे हैं, घर से निकाल दिया, ये भी एक मुद्दा है आपके लिए।
जी बिल्कुल वो वो छपरा की बेटी थी, वो छपरा की बेटी
ये बड़ी बात कह रहे हैं, छपरा की बेटी थी और जिस तरीके से सुलूक किया गया उनके साथ लालू परिवार के द्वारा, वो एक बड़ा चुनावी मुद्दा बन चुका है छपरा में। बेटी के साथ जो गलत हुआ तो आपको लगता है कि इस बार जनता सबक सिखाएगी?
नहीं, हमारे लिए छपरा की बेटी दरोगा राय की पोती हो सकती है, चंद्रिका राय की बेटी हो सकती है, LALU YADAV की बेटी छपरा की बेटी कैसे हो सकती है?
हमारे लिए वो बेटी है जिस बेटी को उन्होंने जलील किया, सड़कों पर निकाल के उसके साथ बदसलूकी की गई है, उसके साथ मारपीट की गई और आज उस लड़की को हाशिए पर छोड़ दिया गया है।
उसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। वो अपनी बेटी को तो उतार दिया उन्होंने, लेकिन बेटी को कहीं कोई सिंपैथी, वो
कोई सिंपैथी नहीं। छपरा की बेटी तेज प्रताप की बहू थी, LALU YADAV की बहू थी, वह हमारे लिए छपरा की बेटी है। उनकी बेटी छपरा की बेटी नहीं हो सकती है।
ये कहा जा रहा है, मैं आपसे थोड़ा समझना,
राजीव प्रताप छपरा का बेटा है, हम उसके लिए तैयार हैं।
ये कहा जा रहा है कि रोहिणी ने अपने पिता को किडनी दान दिया, जिस वजह से कि एक सिंपैथी वेव उनके पक्ष में चल सकता है।
किडनी जो दान दी हूँ वो कहाँ दी, उनका इलाज कहाँ हुआ? सिंगापुर। Bihar के पंद्रह बरस शासन किए उन्होंने Bihar पर। उन्होंने क्या हॉस्पिटल दिया, क्या स्वास्थ्य व्यवस्था किया कि उनको सिंगापुर लेकर जाना पड़ा। उस सिंपैथी पर वहाँ पर सारण की धरती पर आके वोट लेना चाहती हैं। और बेटी का जो नाता लोग जोड़ रहे हैं, सर्वोपरि हमारी बेटी दरोगा राय की पोती है, जिसको झोटा खींच के राबड़ी आवास से निकाल के फे, फेंक दिया गया रोड पर। यह सारण का अपमान था, सारण की बेटियों का अपमान था। और इसका खमियाजा इस सारण की एक एक महिला इसमें उनको धूल चटाने का काम करेगी और भारी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी को यहाँ से जिताने का काम करेगी।
ये जो कह रहे हैं आप इत्तेफाक रख रहे हैं इनकी बात से, आपको लगता है कि लालू प्रसाद यादव ने अपनी बेटी को चुनावी मैदान में उतारा है तो शायद चुनौती रूडी जी को मिल सकती है?
जहां तक सर आपने एक सवाल हमारे मित्र साथी से किया कि किडनी देने का कारण उसको टिकट मिल गया, तो आश्चर्य है भाई। इससे पहले छोटे लाला राय की बहन जो आरजेडी से परसा के विधायक है, उनकी भी बहन ने किडनी दिया था, तो यह टिकट उसको दे देना चाहिए था। जब छपरे की बेटी को देना है तो वह छपरा की बेटी है, जो छोटे लाल राय परसा के विधायक है, उनकी बहन ने पहले सात साल पहले कलकत्ता में जाकर किडनी दे दिया, तो उसका कोई नाम लेने वाला नहीं है। आप किडनी दे दी तो भाई बड़ा हुआ है, यह तो बड़ा दोहरा मानचित्र है, सबके साथ होना चाहिए, तो टिकट उसी को दे देना चाहिए।
अच्छा, एक बात और बड़ा दिलचस्प है, मैं देख रहा हूँ लालू प्रसाद यादव एक के बाद एक अपने पुत्र पुत्री को लॉन्च करते चले जा रहे हैं। उधर आप सुन रहे होंगे कि पप्पू यादव अपना छाती पीट रहे हैं। बताया यह जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव के कहने पर पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय भी कर दिया। वो कह रहे थे ताल ठोक करके हम पूर्णिया की सीट से चुनावी मैदान में उतरेंगे, लेकिन अब वहां से दूसरे कैंडिडेट को उतार दिया लालू प्रसाद यादव ने। तो क्या लग रहा है लालू प्रसाद यादव पूरे परिवार को मतलब राजनीति में उतार के रहेंगे?
जी बिल्कुल, बचे लोगों को इसी प्रकार से एक एक करके Bihar के राजनीतिक में वो ला देंगे। और उन्होंने यह प्रमाणित कर दिया है कि सिर्फ LALU YADAV का परिवार ही यादव का परिवार है, दूसरा कोई परिवार नहीं है। जो लालू परिवार में पैदा लिया उसी का टाइटल यादव है, दूसरा कोई नहीं।
इधर खास करके जो कोसी का क्षेत्र है वहां पर पप्पू यादव का एक दबदबा माना जाता है। अब वहां पर बात ऐसी निकलनी शुरू हो गई कि यादव का टिकट कटवा दिया लालू प्रसाद यादव ने।
यहाँ सारण में आपको क्या लगता है, ऐसी कोई बातचीत है या फिर आपको लगता है कि जो एमवाई समीकरण था वो जाएगा बिल्कुल महागठबंधन के साथ?
नहीं सर, एम वाई समीकरण बिखर गया है। अगर एम वाई समीकरण होता तो क्या सिर्फ उनको वाई दिखता है, एम नहीं दिखता है? छपरा का एम लोग भी तो वोट करता था उनको, तो फिर एम को क्यों छोड़ दिए? किसी यहीं के एम को टिकट दे देते, अपने बच्ची को क्यों? और पप्पू यादव की बात रही तो उन लोग का अपना अंदरूनी मामला है, वो क्या किया उनके साथ, वो अपना बदला ले रहे हैं। ये पप्पू यादव के समझ के बाहर है कि हमको LALU YADAV मेरे पार्टी को समाप्त करके और कांग्रेस में भेज करके राजनीतिक चाल चल के उनका टिकट ही समाप्त करवा दिया। आज मजबूरी में पप्पू यादव को निर्दलीय लड़ना पड़ रहा है।
तो लग रहा है कि किसी दूसरे यादव को पनपने नहीं देंगे, ऐसा प्रतीत हो रहा है क्या?
नहीं, नहीं देंगे।
नहीं पनपने देंगे। आप, आपसे हम समझना चाहते हैं, दिलचस्प होगा इस बार चुनाव, खास करके Bihar में। सारण की धरती पे हम खड़े हैं, दो दो बार जबरदस्त जीत दर्ज की है यहाँ से राजीव प्रताप रूडी जी ने, लेकिन एक वक्त था जब लालू की तूती बोली बो, बोलती थी यहाँ पर।
देखिए, आज के समय में LALU YADAV जो हैं बिना पैसा लिए हुए किसी को टिकट नहीं देते हैं। वह वो तो अपने परिवार के भी नहीं है, जब बच्ची को किडनी लेकर तब उसको टिकट दिए हैं। देखिए बगल में महाराजगंज है, यहाँ शुरू से प्रभुनाथ सिंह के साथ अथी का बरहम बाबा का लाशा बोले से लगा है। ऐन मौके पर उनको धोखा देकर उन्होंने टिकट दूसरे दल को दे दिया, जो क्योंकि प्रभुनाथ सिंह पैसा देने वाले नहीं थे। बगल में सिवान देखिए, हिना साहब को भी नहीं दिया टिकट। क्यों? क्योंकि लोग पैसा देने वाले नहीं है, उनको टिकट के लिए पैसा चाहिए।
अच्छा, ये बार बार कहा जाता है, हम आपसे समझना चाहते हैं कि जो आ, इंडिया गठबंधन है उसकी नींव Bihar में ही रखी गई, नीतीश जी ने अहम भूमिका निभाई, लेकिन पूरा बिखर सा गया इंडिया गठबंधन।
देखिए,
आज की तारीख में आपको लग रहा है कि कोई चुनौती है 2024 में? थोड़ा सा मैं सारण की धरती से बाहर निकल करके पूरे राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में आपसे सवाल कर रहा हूँ,
जब जब हमारे देश हित की बात आती है तो सबसे पहले सर्वोपरि आता है हम लोग का देश। और जब जो एक गठबंधन रखा गया था, इन लोगों का एक नींव रखा गया था, उसका कोई आधार ही नहीं था। उसके सभी सभी उन, उस पर एक हम एक ये बात कह सकते हैं कि दीवारों का यह भ्रम था कि पूरी छत उन्हीं के ऊपर टिकी हुई है, तो हर एक ईंट अपने आप को उसमें बाहुबली ही मानता था, सबसे सर्वश्रेष्ठ ही मानता था। तो हर एक ईंट यही सोचता है, उनके यहाँ के हर एक नेता यही सोचता है कि पूरी एनडीए की गठबंधन है उन्हीं के ऊपर भरोसे है, और यही उनके सबसे बड़ी सोच का कारण था।
तो क्या लगता है क्यों बिखरा हुआ इंडिया गठबंधन में?
क्योंकि
बातें तो बड़ी बड़ी वो कर रहे थे,
क्योंकि किसी को भी अपने सामर्थ्य का एहसास नहीं है कि वो क्या है।
दूल्हा बहुत सारा था उसमें, दूल्हा बहुत सारा था इंडिया गठबंधन में।
बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं।
नीतीश जी भी छिटक गए, उधर ममता बनर्जी भी आंखें तैरने लगी। हसर तो हम देख रहे हैं पूरा इंडिया गठबंधन पूरी तरह से बिखर गया। यहाँ पर कांग्रेस की ऐसी स्थिति हो गई कि मजबूरन लालू ने जो सीटें दी वही सीटें लेनी पड़ी। बार बार कह रहा था कि भाई सीट बंटवारा अभी नहीं हुआ है, आप ऐसे टिकट ना दे, लेकिन इसके बावजूद लालू प्रसाद यादव लगातार टिकट बांटते रहे।
पहले पूर्वज लोग कहता था लोग कि खेत खाए गदहा मार खाए जोलहा, वही दशा रहा इंडिया गठबंधन का।
अच्छा।